हेलो फ्रेंट्स एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं इस पोड़ कास्ट में और जैसे कि मैं ने आपसे डिकलेर किया था बताया था के मैं अपने पोड़ कास्ट पर अपने students को participants को और अपने subscribers को invite किया करूँगा और कमाल की बात यह रही कि आज हमारे पास मेरे बहु में है तोड़े और मतलब मैं एक्सप्रेस नहीं गर सकता कितना ब्लेस्ट फील कर रहा हूँ स्पेशली जो आपने कहा कि first I am to be from your participants कि आपके podcast पे होते हुए और that is a blessing sir. मेरे लिए भी बहुत बड़ी opportunity है पहली बार के कई बार मुझे भी सवाल यह उठता था कि मैं क्या बात करूंगा कैसे पूछूंगा तो it will be a I mean wonderful beginning तो पहले तो सबसे पहले चरंजीव आप से लोग यह जानना चाहेंगे के चरंजीव यहां पर कैसे आये हैं और आप कैसे student बने कभ आपने NLP किया और उसके बाद कुछ और बात करते हैं थोड़ा बताईए अपने बारे में आप कहा के रहने वाले हैं मैं sir Delhi से ही बिलॉंग करता हूं और मैं बोलूँगा कि NLP मेरी लाइफ में एक transforming चीज लेकर आई और जब मैं आपसे जुड़ा था आज करीबन 10 साल हो चुके हैं और मैं सब को यह बताना चाहता हूं कि sir हमेशा guiding light रहते हैं अपने participants के लिए मुलब I never felt कि मैंने आपके साथ कोई एक program किया था it was just like कि मैं आपकी family में associate हो गया था sir और आपने मेरी life को totally transform करके रख दिया आपकी techniques ने जो की NLP से कहीं beyond जाती है actual में कि लोगों को लगता है आप सिर्फ NLP teach करें बट नहीं उससे कहीं beyond जाती है और मैं अगर अपनी journey की बात करूँ तो आपसे मिलने के बाद जिस background से मैं आता हूं sir वहाँ पर ऐसा कोई entrepreneur background नहीं था कोई ऐसा corporate background नहीं था बट आपके program को attend करने के बाद actual में मैं कहूँ त और parallelly साथ के साथ ही मैंने अपनी teaching journey शुरू की थी तो coaching और आप से मिलने के बाद पता चला कि पहले तो वहाँ पर कैसे scale किया जा सकता है जो कि मैंने किया लेकिन next level ऐसा आ चुका था sir जहां पर stuck feel होना शुरू हो गया था तो उसके बाद जो आपने technique सिखाई जो आपकी guidance उसके बाद आज मैं company को lead कर रहा हूं as a CEO और मैंना जैसा बताया आपको कोई corporate background नहीं sir कोई high-end colleges से MBA नहीं किया बट यह सब कुछ आपकी guidance की और NLP की देन है और मैं आज उस company को एक बहुत अच्छे package पर lead कर रहा हूं और साथ के साथ अपने passion को follow कर रहा हूं जो की आपकी guidance में teaching लेकर दूसरों को enlighten करना NLP की technique के लिए इस जर्णी में आप बताईए कि जब यू आर तू यंग और आप एक organization को lead कर रहे हैं और वह भी पूरे इंडिया को I think yes yes sir तो ऐसी क्या qualities हमारे नव यूकों में होनी चाहिए कि कई बार उने लगता है कि वह सब कुछ जानते है और हलका सा फिर इस जर्णी पर उनको जाना चीए नहीं जा पाते हैं कौन सी चीजें है जो आपकि life में आई होंगी और आपको strawberry अपको पीछे रोका होगा आपने उनके उनसे अपने आपको निकाला भी होगा कौन से सी चीजे रही होंगी जो आपने अडोप्ट की होंगी जर्नी में बहुत सारे चैलेंज़ आएंगे आपने बताया था कि आपके फादर भी नहीं है तो यह जर्नी और मुश्किल पड़ जाती है जब आप I mean फादर के साथ के पस अपॉर्चनिटी आती है बट उस लेवल तक जाने के लिए अपॉर्चनिटी के लिए तयार रहना बहुत जरूरी है जो आपने कहा था आपने वर्क्शॉप में ही यह बोला था मुझे और वो मुझे आज तक यादा सर तो कहीं ना कहीं मैं यह बोलूँगा जो भी यं इवन NLP भी जब मैंने सीखा था तो मुझे आगे का रास्ता नहीं पता था कि कैसे तै होगा बट जब मैंने वो सीखा तो आज मैं लाइफ को पीछे back connect करता हूं तो मैं understand करता हूं कहां किस skill ने मुझे help किया तो आज जब मैं इंडिया को lead कर पा रहा हूं एक organization में तो वहा आज जब मैं organization lead कर रहा हूं that is into financial markets क्यूंकि मैंने financial markets के बार में पढ़ा, certifications लिए उस ताइम सिर्फ अपनी satisfaction के लिए लिए थे कि कुछ सीखना है, नया सीखना है, add-on करना है skill, but आज मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोग इतना involved है other चीजों में कि वह यह चीज भूल जात हूं, पर मैं हमेशा यह कहता हूं कि हमारी NLP में एक परी सपोजिशन है, कि if somebody is doing something, anybody can learn to do the same thing, तो आपने सबसे बड़ी आबाद रहे के आपने coaching शुरू करे, tuition शुरू करे, पढ़ाना शुरू किया, लेकिन आप इतना flexible रहे, opportunity को देखते रहे, अपने आपको change करते रहे, क कितनी बड़ी टीम है आपके पास, सर टीम अभी around 30 प्लस लोगों की है, and soon we are expanding to internationally also, अभी दुबई में भी ओपन होने रहे है, उसका एक learning center, तो बहुत जल्द हम September में, we are going to launch that as well, और आपका एक इंस्टाप का पेज भी है ना, जी, बेसिकली आपसे इंस्पाइर हो करी सर, मेरा लोगो help out करना, मैं जब उसे देख रहा था मुझे कई लगता था कि मैं ही बोल रहा हूं आपर, exactly, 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 मैं आपको वही चीज़े बता रहा हूं, your one-liners are printed here, मतलब वो one-liner यहां प्रिंट हुए पड़े हैं, जो आपकी वर्क्शॉप्स में, आप से जब मिलता हूं सर, especially, सबसे अच्छा मुझे लगता है, जब मुझे गाइदेंस की ज़ुरत पड़ती है, वहना है, call you, and you, say कि आज कॉफी बे मिल रहे हैं, and you, मतलब आप सब कुछ ऐसे वैनिश करते हो, जितने भी डाउट सो होते हैं, just like a blink of an eye, और उसके बाद इतनी clarity आ जाती है, और वही one तो आपके one-liners मैंने बहुत जगा यूज किये, even मेरा पेज देखेंगे, Instagram का, वहाँ पर भी सारे जो आपको content विलेगा वापी से inspired है, sir. अभी आप इतनी बड़िया एनरजी के साथ अपनी लाइफ को लीड कर रहे हो, अपने अगले गोल्स क्या है? Sir, next goal एक number set किया, आप से discuss भी किया था मैंने, उस number को achieve करना है, और उस number को achieve करते हुए साथ में बहुत सारे लोग की life को impact करना है, जो की आपकी guidance से start कर दिया, sir. और उस number को achieve करने के लिए, what one quality do you think you must have, or you must develop in yourself? Sir, मुझे ऐसा लगता है, अभी आपने जो बताया है, कि NLP में एक बहुत important चीज है, कि मुझे यह समझना होगा, कि जब मैं उस quality को achieve होते हुए देख रहूं खुद को, अभी आप से discussion हो रहा था, तो जितने भी objections है, वो मेरे अंदर नहीं होना चीए, तो उस quality को मुझे ले तो कहीं बर हम एक level पर आते हैं, I am doing pretty much well आपकी guidance है, बट एक level पर stuck feel होता है, तो next level कैसे जाना है, वो आप से वही discussion चल रहा था, सर अभी Friends basically, चरंजीव जब यहां पर आये थे, तो उनका सवाल, उनके पास कई सवाल थे, तो हमने सोचा कि इसे podcast में convert करते हैं, तो वो सवाल मैंने अभी नहीं लिए, honestly, और मैं अब चरंजीव से कहूँगा, कि जो सवाल यह लेकर आये हैं, यह हमारा podcast का basically एक format भी होगा, कि है, हर एक आदमी के एक विशेश परकार की चुनोती है, हर एक आदमी के पास कुछ एक limitations है, और वो उनके साथ कई बार लड़ रहा होता है, और वो शेयर करना चाहता है, तो मैं यह platform अपने subscribers को, अपने participant को, अपने student को दे रहा हूँगा, और मैं यह मानता हूँ कि आपने यह देखा ही होगा कि वो सम मेरी family की तरह हैं, मैं हमेशा अपने past participant को अपनी family की तरह ही treat करता हूँ, कभी ऐसा नहीं लगता है कि मैं दूर का कोई इंसान है वहाँ पर, और यही चीज़ जब मैं बात करता हूँ अपनी वीडियो में, मैं सोचता हूँ कि जो भी देख रहा हैं यह, समझ लीजेगा कि और इनके सवाल होंगे तो कुछ निश्यत रूप से यूनिक ही होंगे, कोशिश करेंगे कि उनका कुछ समाधान निकले, तो अब यह podcast आपकी तरह से शुरू होगा, thank you so much sir, thank you so much for giving this opportunity, कि मैं अपने सवालों को बूच सोगे, और मुझे ऐसा लग लूजिंगे तॉल, इसा लगता है कि आप बहुत कुछ अचीव कर रहे हैं, चीजें बिल्ट कर रहे हैं, what if you lose it all, यानि कि अगर वो सब इंपक्त होता है, किसी भी गलती से सरफ, we can make mistakes at any point of time, तो कैसे उस सीज से खुद को बचाएं और कैसे उस डर से खुद को बचाएं, और ये डर फ्रेंड्स बहुत लोगों में होता है, जब हम जरनी को आगे बढ़ाते हैं, और हम एक कर लेते हैं, एक एमपायर को, अपनी डिग्निटी को कर लेते हैं, अपने पैसे को कर लेते हैं, अपने करियर को कर लेते हैं, और हम एक एमपायर के मालिक बन जाते हैं, त जब आप इन चीजों को बड़ा कर रहे हैं, तो आपका एक पार्ट इस कंसर्ण को लेकर आपको डरा नहीं रहा है. पहले तो यह समझे, आपका यह थोड़ चिर्फ आपके सामने एक सिच्वेशन रख रहा है, और सिच्वेशन को हम कोर्पोरेट के वर्ल्ड में या फिर पर पर आप़ी की सेल्फ इमेज में बैटा हुआ है, जो यह कह रहा है कि अगर यह हुआ तो, वो आपका यह समझें कि आपके दो बेटे हैं, एक बेटा जो है ग्रो कर रहा है, लेकिन एक बेटा यह कह रहा है कि पापा यह अगर नुकसान हो गया तो, हमारा परिवार में यह तो वो बेसिकली आप से ये कह रहा है कि आपको आख खोल कर चलना है। उसकी एक पॉजिटिव इंटेंशन है। वो आपको ड्रा नी रहा है। वो थोट बेसिकली आपके सामने एक कंसर्ण, एक चिंता, एक चुनोती के तरह रख रहा है। और उसका ये डर बिलकुल वाजी है नमबर एक। तो उससे आप बात करेंगे, बात करते हो इससे कहेंगे कि थैंक यू वेरी मच, आई अकनोलीज यू, मैं तुम्हारी इस बात को एकनोलीज कर रहा हूँ, पहली तो बात यह है। और अकनोलीज करते हुए उससे फिर कहिएगा कि अब तुम अपनी इंटें क्योंकि इसमें वर्ड दर आ रहा है, तो यहां पर आपको उससे फिर पूछना है कि मैं डर को जीता हूँ, या मैं मुझे डर लगता है, तो इसका मीनिंग क्या है, इसका पॉजिटिव इंटेंशन क्या है, तो वो कहेगा कि आपके अंदर इंस्पिरेशन होनी चाहिए, य यह सेव करो इतना पैसा, या आपके पास कोई आपकी अपनी सनक है, यानि के कोई वीम है, उसको छोड़ दो, या आपके पास यह कोई obsessive behavior है, इसे कम कर दो या इसे छोड़ दो, या आप यह गलती कर रहे हैं लाइफ में, क्योंकि because you can cheat the whole world, but you cannot cheat your subconscious mind, आप पूरे दुनिया को दोका दे सकते हो, पर आप अपने subconscious mind को कभी भी दोका नहीं दे सकते, अपने central nervous system को कभी दोका नहीं दे सकते, तो वो आपको खुद बताएगा, कि देखे मेरे ये intention है, कि ये do's हैं आपके, जो मुझे अच्छे नहीं लग रहे हैं, और ये don'ts हैं जो आपको कर लेने चा कहते हैं ना, तुम्हें ये करना चाहिए, वो बिल्कूल गलत कर रहे हैं, कई बार लोग मुझे कहते हैं, मुझे क्या करना चाहिए, मैं कहता हूं, ये तुम्हारी values हैं, मुझे नहीं पता, नहीं जो भी तुम्हें करना है, उसे एक positive goal की तरह बना कर अपने resources को जागरत कर नहीं में मैं आपकी साहता कर सकता हूँ. So, आप ही के अंदर healing है, आप ही के अंदर सारी guidance है. So, this is the way, this way you can guide your subconscious mind. पहले तो उसको acknowledge करना है, thank you बोलना है, उसको प्यार करना है, और उसकी intention को पूछ कर, फिर उससे ही पूछना है कि how will you, I mean, what needs to be done by me, that मैं इन चीजों को ठीक कर लो, और मैं इस डर से भारा जाओ, या मैं इस concern से भारा जाओ, डर भी नहीं है, and immediately it will allow you. Basically, ये एक recap भी हो गया, मेरे लिए concept का, आपने बताया था कि हर आपका जो behavior आ रहा है, उसके बीचे कोई positive intention है. Everything, every positive, every behavior has a positive intention, वो आदमी भी जो आत्मत्या कर रहा है, उसका भी positive intention ये है, कि वो आत्मत्या इसलिए कर रहा है, क्योंकि वो ये मानता है कि आत्मत्या ही उसका rescuer है, अब उसके पास यही एक तरीका बचा है, अपने आपको stress free करने का, क्योंकि इतनी stress बढ़ गई है, एक एक आदमी cigarette पीता है, उसका positive intention है, कि वो आपनी relief को enjoy कर रहा है, या significance आ रही है, एक आदमी, I mean एक पैसे को बरबाद कर देता है, सारा कुछ एक बार में उड़ा के, उसकी positive intention है, कि उस समय वो relieved feel कर रहा है, गुस्से में आप किसी positive intention, every behavior, that we need to uncover, and we need to address it also, properly, लेकिन यह तभी होगा, जब आप एक mentor के साथ जुड़ें, नहीं तो वो answer भी नहीं कई बार आएगा, because your mentor है, वो आपको नहीं resource नहीं देता, वो आपके resources को awaken करने में आपकी help करता है, कि भाई देखो तुमारे पास करोड़ो रुपे हैं, तुम सो रुपे मांग रहे हो, और यह करोड़ो रुपे देखो, वो तिजोरी है, और तिजोरी का यह password है, यह मैं बिलकुल मानता हूं sir, यह मेरी life में आपने बहुत अच्छा रोल निभाया है हमेशा से, because मैं यह बोलना चाहता हूं, आपके viewers को भी, especially, because many people will get inspired, कि आप जब भी guide करते हैं, तो ऐसा feel होता है, कि same चीज, तिजोरी में सब कुछ था बट चा भी नहीं थी, and you always give a key, यह रहा access, otherwise मैं सब को यह बताऊंगा, कि क्या करना चाहिए, तो मेरे पर इतने कहा references हैं, पर मेरे पर एक reference है, कि इस आदमे को सब कुछ पता है, पर इस समय इसकी आखों पर पट्टी बंद गई है, इसे अपनी options या अपने resources दिखाई नहीं दे रहे, तो basically जब हम एक विशेश परकार की, मैं counseling करता हूँ अभी, तो उसमें मैं सिर्फ यह कहता हूँ, जो आपका resourceful पार्ट है, उसको आपको activate करना है, जो पहले आपकी help कर रहा था, आज कर नहीं कर रहा है, एक आदमी को मान लेते, कोई बीमारी आगी, cancer आगया, तो एक time था, उसके पास नहीं थी नहीं यह बीमारी, इसका मतलब उसके पास कोई part था ना, जो उसकी पहले help कर रहा था, health थी जिसमें, उसकी health ठीक थी, कोई ना, कोई guide कर रहा था ना, उसके mind और body को, अब अचाने कि ये body ने एक negative turn ले लिया है, तो इसका मतलब है कि वो part जो guide कर रहा था, उसने इसका साथ छोड़ दिया, यानि कि एक बाप ने हाथ छोड़ दूंगली छोड़ दी, बच्चे के और बच्चा भटक गया है, अगर वो हाथ फिर पकड़ लें उसका resource का, उसे फिर एक्टिवेट कर दें, तो वो फिर आपको guide करने को तयार है, इस मसले से वार निकाल लेगा, वो part आपके अंदर है, तो जो trainer है, जो coach है, उसका काम सिर्फ उस part को जागरत करना है, That's great insight, sir, great insight, एक चीज, sir, commonly, मैंने भी फिल किया, बहुत सारे challenges रहे हैं लाइफ में, but I don't stuck on the past events, तो ऐसा मैंने, जिन लोगों से connect किया, जिन लोगों से बात की, वहाँ भी फिल किया, कि बहुत सारे लोगों के पास, पास में कोई बहुत बड़े painful events नहीं है, but still they are intrigued towards negative beliefs में चले जाते हैं बार-बार, तो वो fabric of life कहां से form हो रहा है, sir, मतलब how is it forming? ये बहुत, इसके लिए मुझे बहुत समझाना पड़ता है लोगों को, कई बार लोग कहते हैं, मेरे पास तो कोई stress नहीं, में बिमार क्यों है, मेरे पास तो कोई painful memory नहीं, में बिमार क्यों है, मेरे पास तो कोई painful memory नहीं, फिर मैं गरीब क्यों है, मेरे पास कोई painful trauma नहीं है, फिर मैं autoimmune disease क्यों पकड़े बैठा हूँ, cancer क्यों पकड़े बैठा हूँ, को आप एंजोई कर रहे हो, right? And suddenly, जैसे आपका, आप रोड पर देखते हो, टी पोइंट आया, आपने अपना टरन लिया, और देखा कि वहां तो एक डेड़ बोड़ी जा रही है, right? और एक थोट आ, oh my god, life is uncertain, आपने किसी को नहीं बोला, किसी नहीं आपको नहीं बोला, but a thought suddenly emerged inside you, in the inner voice, and आपने का, oh my god, life is uncertain, बले ये वर्ड ना बोले गोँए, पर आपने इस फिलिंग को ले लिया, कि life is uncertain के बाद जो आपकी फिलिंग थी, वो क्या होती थी, और उस की peak आपको मिल गई हो, जितनी उसको चाहिए, settle होने के लिए, तो समझ लीजेगा, वो आपके mind और body के अंदर, even genetic level पर जा चुकी है, आपका एक reference बन गया, कि life is uncertain, अब इतना ही नहीं, suddenly आपने, आपको किसी ने phone किया, आपने, उस नहीं कहा कि, sir, actually, I was, I mean, going on the bike, and suddenly, मेरे कीछे कोई आदमी बैठा ता, हो गिर पड़ा, उसको चोट लगी, it's very serious, and suddenly the second reference has created, has been created, that life is uncertain, फिर आप एकदम से news channel देखते हैं, कि फला देश का तखता पलट हो गया, और महाँ पर, I mean, violence चल रही है, ठीक है न, और महाँ पर किसी ने बोलते होए कह दिया, life is uncertain, तो वो strong हो reference जो है, तीन बार आ चुका आपकी life में, आपकी life uncertain नहीं होई, पर आपके लिए life is uncertain हो गई, in my inner world, in your inner world, अब आपका mind एक चीज को जानता है, कि life is uncertain, और आपने कोई NLP के trainer को नहीं पकड़ा, किसी आपने mentor को नहीं पकड़ा, आपने सोचा कि मैं सब कुछ जानता हूं, और आपने एक reference को strong कर लिया, अब ये बताईए कि पूरे देश को पता है, कि एक बीमारी जिसका सी से नाम शुरू होता है, सारी दुनिया को पता है, और हमारे देश को तो पता ही पता है, कई बार हो कहते हैं, कि सर मत लिया करो इसका नाम डर लगता है, कि भाई या ला इलाज है, ओके, ठीक है ना, आपको कितने reference दिये गए है कि माईगरेंट ठीक नहीं होता, दमा दम के साथ जाता है, ठीक है ना, रिष्टे जी का जनजाल है, लाइए लाइफ इस वर्ल्ड इस वेरी क्रूल, लाइफ इस दा बैड ओफ थौन्स, जब हम इन तरह के words को रोज़ना स हैं, वो भी ऐसी आ जाती है, तो आप, आपकी life में नहीं जरूरी है कि कोई painful event आई हो, पर आपके पास जो event आ रही है, वो आपके mind के लिए एक reference create करती जा रही है, हर दो बार या तीन बार के बाद कोई भी चीज़ जो repeat हो रही है, वो आपका fabric बनता जा रहा है life का, अगर life आपकी एक एक कपड़ा है, cloth है तो उसका जो fabric है, वो आपके references हैं, जो आपने जाने अन जाने में उठाए हैं, आपके पास senses जिसमें आपकी smell भी है, टेस्ट भी है, चलो यह तो दो ज्यादे काम नहीं करते हैं, पर आपके कान हैं, आपकी आखे हैं, और सबसे बड़ी है feeling, body, sensation, जो body के अंदर feeling आ रही है, अब वो तो परसीव कर रहे हैं ना पूरे world को, एक second में आप 12-15 message को परसीव कर लेते हैं, उसको delete, distort, generalize करके अगर आपने एक थोट को भी negative डाल लिया, तो वो तो आपके अंदर चला गया ना, तो ऐसे में लोग यह कहते हैं कि मेरे पास क YouTube खोल के देख लो, आप किसी न्यू चैनल को देख लो, आप किसी अगवार को पढ़ के देख लो, यलो जर्नलिजम है, इसके अलाव आपको मिल क्या रहा है, तो रेफरेंसिस आपके सच मुझ में बगडे पड़े हैं, चार रेफरेंस आपके पास, जब मैं लोगों से कहत थी, कई बार आप घर पे नहीं पहुंचे तो मम्मी ने आपकी वेट करिया है, बेटा आएगा तो भी खाना काएंगे, लेकिन इन इवेंट्स को तो हम पीछे डाल देते हैं, क्योंकि ये रिजोल्ड इशू होते हैं, ये रिजोल्ड हो चुके इशू, तो इनको तो हम मैम तो आपका subconscious mind, आपका subconscious mind आपके उस moment को जी लेगा, जहां आपकी भी insult होई होगी, और immediately वही genetic expression आपका expressed होना शुरू हो जाएगा, आपकी body में भी और mind में भी, तो कहीं ना कहीं हम उन treasures को जो cherish नहीं करते हैं, बार-बार, memories को, जो अच्छी भी हैं हमारे पास, उसकी वज़ नहीं करता हूं, तो मैं आप वहां पर देखता रहता हूं, ऐसे घोरता रहता हूं, यहां वो जगे थी, जह में मेरा एक friend दनरेंदर यहां पर फिसल के गिरा था, यहां पर मैं गिरा था, यहां पर हमारे पीछे cycle चोड़का हम भागे थे पीछे, क्योंकि एक पागल कुता भाग रहा था, यहां पर हमने गन्ना तोड़ा था चोरी से, और बच्पन में और भूक लग रही थी, और यहां पर गन्ने वाला आदमी छुपके बैटा था, उसे नहीं हमारा पीछे किया था, तो यह इतने अच्छे ट्रेजर्स हैं, कई बार इतना मन लगता है, साह एक पेड़ पर चड़ गये तो उतरना आता नहीं, ता पेड़ का मालिक आ गया, जाम उन खाने वाले कि अब कैसे उतरें, लेकिन हम इनको ट्रेजर्डी की तरह लेते हैं, टीचर ने हमें जो मुर्गा बनाया था बच्पन में, आज आज ऐसा मन करता है, वो बच्पन फिर लो और इमेजिनेशन में फर्क नहीं जानता, तो अगर आप उस रियालिटी को दुबारा जीना शुरू कर दें, इमेजिनेशन में जो आप जी कराए हैं, और उन पिक्चर्स को विजुलाइज करें, कलरफुल करें, बढ़िया करें, उनमें वर्ड्स को बढ़िया डालें, उ कितने हसा करते थे, कितने आपके अंडोरफिन्स रिलीज़ दुआ करते थे, अब आप बड़े हो गए हैं, इंटेलिजेंट हो गए हैं, और चारो तरफ की स्ट्रेस में गिर गए हैं, ये आप इंटेलिजेंस के साथ आपने लिया है, लिया है, इसी में पर्टिकुलर्ली जैसे आपने ये चीजे बताई एनलपी में तो जो आपने sensations के बार में बताया है, actually मैंने feel किया sir when I talk to people, तो अगर मैं उनसे कुछ positive reference मांगूँगा तो उनको पांच minute लगेंगे सोचने में, मैं अगर उनसे कहूँगा कि ये positive की workshop में sir लिया था, कि हमारी past की happy memories हैं, वो हमारे लिए treasures हैं, जितना हम उनको access करेंगे, और कहीं न गई जो आपने बोला, मैंने feel किया sir, बहुत सारे ऐसे events, हम बहुत बार ऐसी भी events को जी रहे होते हैं, जो नहीं हुए, stress में भी में आपको एक चीज बता रहा हूं, मेरे पास एक गुजरात में आदमी आया, पांच दिन की वक्षोप हुआ करती थी तब, तो उन्होंने कहा है कि राम सर मैंने 300-400 क्रोड कमा लिए, सब को पता है कि मैं अमीर हूँ, ठीक है ना, गुजरात में बहुत बड़ा माउंट ने कहला, पिर भी कहता है कि मैं जहां से आया हूँ, वो जीरो था और 300-400 क्रोड बहुत होते हैं मेरे अपने रिलेटिव के बीच में, लेकिन ऐसा लगता है कि मैं लोगों को फेस नहीं कर पाता हूँ, और मुझे एंग्जाइटी है लोगों से मिलने में, मैं किसी पार्टी में जाता हूँ, तो मैं वहां से जल्दी भागने की कोशिश करता हूँ, ये बता कर भाई, मैं बीजी जबकि मुझे वहां डर लगता है, वो मेरा दम गुटता है, तो मैंने उनकी बात करता रहा, करता रहा, करता रहा, अचानक पता चला कि, जब मैं उनके पास्ट में गया, तो उन्हें पता चला कि, वह बहुत डरे हुए थे और उनके पास कोई भी ट्रेजर नहीं था, देव और दो तीन लोग आपके शहर में आ रहे हैं, और वह इस सोला साल के लड़के से मिलना चाहते हैं, जो तुम ही हो, और मैंने उन्हें वीजविलाइज कराया, कि एक बड़ी असा होटल देखो, उसमें कैसे आप कपड़े पहने हुए हो, कैसे कार में जा रहे हो, अब कैसे आपके साथ वो वाइदा कर रहे हैं, कैसे वो आपको बता रहे हैं, कि एक दिन आप तीन सो करोड कमा होगे, जैसे ही मैंने उसको डीप ट्रांस में लेकर गया, डीप ट्रांस का मतलब होता है, कि जब आदमी अपने लोजिक्स को बरे चोड़ देता है, यह जरूरी हो आपके साथ के लिए काम नहीं का रहा है, मैंने का जी आपकी च्वाइस है, आप यू कन टेक यूर मनी बैक, उसने नहीं सर, आपकी इस टेक्निक के बाद, मैं एक पार्टी में गया था, एंड आई जोए ठोरोली, मुझे जरा सा भी दम नी खुटा, और मेरे पास वो पिक उसको करने के बाद, इवन पीपल सम्टाइम यूज तो फिल कि भई ये तो मतलब ऐसा लगता है कि अलरड़ी, ही इस कमिंग फ्रॉम फ्रॉम पर वेरी रिच और अफ्लूंट बैक्ग्राउं, वो एक कमफर्ट लाना बोडी में, वो बहुत जरूरी है, अगर आप उस ये नियूरोन ने इसे रियालिटी मान ली, और आपकी बोडी ने उसे स्विकार भी कर लिया, कि येस, आम कमफर्टेबल विद इस इमेजिनेशन, क्योंकि अगर लोजिक माइन आता है, तो बोडी कहते है, ये नहीं होगा, ये ये नहीं होगा, पर बोडी जैसे मैं देखत कर रहा है, इसके साथ समझ लिजेगा, कि बोडी इस एकसेप्टिंग इट, याद रिखेगा, किसी भी इमेजिनेशन को, आप अगर रियालिटी में तबदील करना चाहते हैं, जो आपके बीहवियर में दिखाई दे, वो तभी पॉसिबल है, जब आप अपनी बोडी को लेविल पर, यह expression imprint हो जाएगा, चाहिए आप बोडी, चाहिए आप किसी disease को heal करें, या किसी बड़े law of attraction के चीजों को manifest करें, तो आप, मैं सबसे कहूंगा, कि आप past में जाकर, एक visualize तो करें, एक दिन तो निकाल, एक दिन बिना निकालें, तीन घंटे तो निकाल लें, और एक डायरी ले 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 और छोटी ची डेट डाल दें, कि 7th of July, और आप जिस दिन 15 साल के ते वो year याद करके डाल दो, और उस दिन की एक imagine करना शुरू करो कि आप सुभा अच्छे dress पहन रहे हो, आपको एक गाड़ी लेने आ रही है, गाड़ी के अंदर music चल रहा है, लोग कौन सी आ रही है, आपने सीट कौन सी लिया है, उस सीट का कलर क्या था, कैसे बैठे थे, जब आप इस डिटेल में जाएंगे तो आपके mind के जो visuals हैं, वो इस तरह से बनने शुरू हो जाएंगे, कि आप deep trans को create कर लेंगे, और जितनी आपकी deep trans होगी, उतना ही तेजी से जाकर आपकी body को दे देगी, और वो body से कहेगी कि इतनी खुबसूरत picture चल रही है, तुम शान्त हो जाओ, और जो भी चली से मान लो, जब आप किसी picture को देखते हो, तो आप जानते हो, यह picture देखने गए हो, movie देखने गए हो, yes or no, लेकिन एक time ऐसा आता है, कि आप उसमें लगते हो, right, because उसमें आपका mind और body माल लेती है, उसमें आपकी body और mind माल लेता है, कि यह reality है, बस यही इसका magic है, perfect sir, मतलब यह तो बहुत important information है, so, बहुत powerful insights थे sir, मेरे again questions आपने address किये, और जैसे कि आप हमेशा मुझे guide करते रहते हैं, so, जो भी मेरे questions मन में हैं, आपने ब बहुत ही अच्छे से सारे issues को address करते हुए चल रहे हैं, और मैं तो बस यही प्रे करता रहूंगा, sir, कि आपकी guidance हमें मिलती रहे continuously, और इसी तरीके से हम लोग succeed करते हैं, thank you, charanji, and thank you very much, आप सब लोगों को जल्दी invite कर रहा हूंगा, keep enjoying, keep growing, thank you so much, sir.